Q2. Find the values of k for each of the following quadratic equations so that they have two equal roots. मैं यहाँ दो पार्ट हैं, आप वो k की value फाइंड करनी हैं, जिसके लिए roots equal, है न बचो? equal roots के condition क्या होती हो, बच्छे हो, b square minus 4ac is equal to 0, उससे पहले हम a, b, c पता करेंगे, देखें ऐसे, a, 2, b is equal to k and c is equal to 3. 4 equal roots, b square minus 4ac is equal to 0, तो बच्छे हो जा, k square minus 4ac, 4 into 2 into 3 is equal to 0, k square is equal to 24, k is equal to plus minus, जब भी बच्छे हो, पावर 2 हो, है न, आप square root ले रहे हों, तो दो sign लिया करें, plus और minus, चीक है न, क्योंकि दो value होंगी, 24, बच्छे अगर इसमें हम perfect square search करें, तो 4, 6 या, 24 होता है, तो 4 बच्छे और perfect square है, चीक है न, समस्कार है न, तो आप इसे लिपाएंगे ऐसे, plus minus 2 square root 6, एर बाद समस्कार हों, आप इसे 24 को ऐसे लिख सकते हो, क्या, 4 into 6, या उसके बाद भी आपके पास तरीके है, 2 into 2 into 2 into 3, ऐसे कर लो, जैसे आपको अच्छा लगे, या, एक बारे पता कर लो, कि अगर हम इसके दो factor पता करें, इसमें से एक perfect square हों, जो आपको अच्छा लगे, जैसे आप इसे solve कर सकते हो, ठीक है न, तो या, K की value होच्छे हो, plus minus 2 square root 6, K, KX square minus 2KX plus 6 is equal to 0, A is equal to K, B is equal to minus 2K, C is equal to 6, A की value होच्छो, K मिल गई, B की value minus 2K and C की value 6 मिल गई, एना होच्छो, अब 4 equal roots, B square minus 4AC is equal to 0, condition यह होच्छो, question में पूच्छा यह गया है, K की value पूच्छी गई, जबकी roots equal हो, ठीक है न, यह हमने कर लिया है, equal roots के लिए हमने condition लिए है, अब यहाँ value पूट करेंगे, कुछ ऐसा हो जाएगा यह, minus 2K whole power 2 minus 4 into K into 6 is equal to 0, 4K square minus 24K is equal to 0, 4K common कर लिजिये बच्छो, तो K minus 6 is equal to 0, यह बच्छो, 4K equal नहीं हो तकता है, तो इसे एक बार आओ लिखेंगे, K, K minus 6 is equal to 0, बच्छो, यहाँ ध्यान दें, कि K की value या तो 0 होगी, या 6 होगी, है न, K की value बच्छो, क्योंकि K, K minus 6 is equal to 0, तो या तो K 0 होगा, या K minus 6 0 होगा, ठीक है न, तो उस case में आप देख पारे हैं, K की दो value मिली, लेकिन बच्छो, एक value हमें चोड़नी पड़ेगी, यहाँ, हमेशा नहीं, यहाँ तो चोड़नी पड़ेगी हो, आपको पताओ कि जब आप, quadratic equation बढ़ते हैं, ऐसे देखो, ऐसे लिखा होता है, AX square, plus BX, plus C is equal to 0, तो यहाँ लिखा जाता है, A is not equal 0, मतला, X square का जो coefficient है, वो 0 नहीं हो सकता है, है न, तो आप देख पारे हैं कि यहाँ, K multiply में हैं, KX square, तो K की value 0 ले सकते, अगर आप K की value 0 लेते हैं, तो यह quadratic equation रहेगी नहीं, है न, तो हम इसे छोड़ देंगे, K is equal to 0, neglected, then K is equal to 6, यह therefore यहाँ में लिख देता हूं, K is equal to 6, यह आप का अंसर हो गया? क्रहते हैं